नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे। आज का हमारा विषय है सूखी खांसी। जिन मरीजों को सूखी खांसी है, लंबे समय से खांसी है, या फिर जिनको wet cough है, यानी कि उनको बलगम आता है और बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। बात करेंगे ऐसी मेडिसिन्स के बारे में जो सुबह शाम की खांसी है और ऐसे मरीज़ जिनको रात में सोते समय खांसी होती है। इनके साथ एक कॉम्बिनेशन का भी मैं मेडिसिन लेकर आया हूँ। ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ये मेरे आधार पर जो मैंने रिजल्ट्स मेडिसिन के देखे हैं उनके बेसिस पर मैं आपको मेडिसिन बताने जा रहा हूँ और उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगेगा और इस वीडियो से आपको बहुत राहत मिलेगी। सो सबसे पहले समझ लेते हैं कि खांसी होता क्या है और ये खांसी होती क्यों है। खांसी होता क्या है और ये खांसी होती क्यों है। तो खांसी एक ऐसी क्रिया है जब भी हमारे शरीर में कोई एलर्जी या फिर कोई इन्फेक्शन होता है, ट्रेकिया में सूजन आती है या फिर ट्रेकिया ट्रेकिया या लेरिंग्स या फिर गले में सूजन आती है या हमारे ब्रोंकस जो होते हैं जो इन्फेक्शन नीचे चला जाता है वहाँ पर भी अगर कोई दिक्कत आती है तो ऐसी कंडीशन में हमारी खांसी हमें आती है, जिसे हम फोर्सफुल एक्सप्रेशन कहते हैं, जिसे एकदम से गैस हमारी बाहर निकलती है। फॉर एग्जांपल, तो यहाँ पर जो हम गैस बाहर निकाल रहे हैं ये हमें डिफ्रेंशिएट करती है कि ये जो हवा बाहर आ रही है इसमें कैसी साउंड प्रोड्यूस हो रही है। एक मोस्टली जो कॉमन होता है स्ट्राइडर और दूसरा होता है वीजिंग साउंड्स। तो उस स्ट्राइडर जो होता है वो दर्शाता है कि आपके ऊपर के रेस्पिरेटरी में इन्फेक्शन है, यानी ऊपर का रेस्पिरेटरी जैसे लैरिंग्स है, ट्रैकिया है, यहाँ पर कोई सूजन हो रही है, गले में कोई दिक्कत है, गले में कोई सूजन हो रही है, अगर किसी मरीज को स्ट्राइडर साउंड आ रहा है तो। अब यही साउंड अगर वीजिंग साउंड आता है मान लीजिए, तो इसका मतलब है कि वो इन्फेक्शन जो है वो नीचे जा चुका है। जो हमारे ब्रोंकस है, ब्रोंकाइटिस, जो ब्रोंकाइटिस में सूजन हो गई या फिर वहाँ पर जो वलगम है वो थोड़ा सा वहाँ पर जो आ, कहते हैं कि एक म्यूकस टाइप का है वो वहाँ पर लिक्विड टाइप का वहाँ पर जमने लगा है। ठीक है, तो दोनों में डिफ्रेंशिएट है कि वीजिंग साउंड्स और स्ट्राइडर साउंड्स। और जैसे मोटी आवाज़ हो जाती है थोड़ी सी और ऐसा लगता है कि बंदा गले से बोल रहा है, जैसे कि मैं अभी बात कर रहा हूँ आपसे तो ये ऐसा लग रहा है आपको कि गले से आवाज़ आ रही हो, राइट। और जो वीजिंग साउंड्स होती है, तो वीजिंग साउंड्स में एक साउंड प्रोड्यूस होता है जिसे मैं आपको बता देता हूँ, जिससे आप सभी को अगर किसी के पास स्टेथोस्कोप हो तो स्टेथोस्कोप से लगा के आप यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं कि वीजिंग साउंड्स आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो मैं आपको बताता हूँ कि वीजिंग साउंड्स कैसी होती है, कैसे आपको पहचाननी है। <coughs> ये जो पीछे से जो आवाज़ आ रही है ना, <coughs> तो ये जो पीछे से आवाज़ आ रही है ये होती है वीजिंग साउंड्स। ठीक है, आप एक पाइप लीजिएगा और पाइप में एक, एक जगह से उस पाइप को दबाइएगा और फिर उसमें से हवा निकालेंगे तो उसमें एक अलग प्रकार के साउंड्स आएगी, है ना। तो वो जो साउंड्स है उसे वीजिंग साउंड्स कहते हैं। हालांकि हो सकता है माइक से आपको सही से नहीं समझ में आ रहा हो, अगर आप सर्च मारेंगे तो आपको वीजिंग साउंड्स ऑडियो आप सर्च मारिएगा आपको मिल जाएगा। तो मैं एक बार आपको फिर से बताता हूँ। ये जो पीछे से साउंड्स निकल के आ रही है ना, ये वीजिंग साउंड्स होता है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि इन्फेक्शन हमारा नीचे जा चुका है और हमें तुरंत डॉक्टर से मिल लेना है। अब ये वीजिंग साउंड्स कहाँ कहाँ पर आपको देखने को मिल सकता है? कॉमन होता है निमोनिया में। निमोनिया एक ऐसी बीमारी है जिसमें आपके फेफड़े, दोनों तरफ के फेफड़े या एक तरफ का फेफड़ा बहुत जल्दी अफेक्टेड हो जाते हैं। ज़्यादातर ये बच्चों में होता है और ये वृद्ध हमारे जो सिटीजन्स हैं, जो ओल्ड सिटीजन्स हैं, हमारे सीनियर सिटीजन्स हैं, उनमें भी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं निमोनिया के। कई ऐसे लोग होते हैं वो कहते हैं कि निमोनिया नहीं होता है बड़े लोगों में, बिल्कुल होता है निमोनिया, बिल्कुल हो सकता है, सभी में हो सकता है, हमेशा ध्यान रखिएगा। लेकिन एडल्ट्स जो हैं उनमें होने के चांसेस कम होते हैं, क्योंकि जो उनके लंग्स हैं, उनकी जो डाइट है, उनके जो काम है, जो क्योंकि जो वृद्ध है हमारे सिटीजन्स हैं या जो बच्चे हैं वो घर पर कुछ ना कुछ खाते रहते हैं, या फिर जो सीनियर सिटीजन्स हैं उनकी बॉडी नॉर्मल तरीके से फंक्शन नहीं कर पाती है, समय के अनुसार धीरे धीरे उनके फंक्शंस कम हो जाते हैं। तो ऐसी कंडीशन में बीमारियां आने के चांसेस उनमें ज़्यादा होते हैं। और जो एडल्ट्स होते हैं वो क्या करते हैं कि काम भी कर रहे हैं, कुछ ना कुछ तो करते ही रहते हैं, तो ऐसी कंडीशन में वो उनकी जो बॉडी है ज़्यादा उनके फंक्शन जो है नॉर्मल रहते हैं और कोई ज़्यादा प्रॉब्लम उनमें आती नहीं है। अब बात कर लेते हैं इसके अलावा और क्या कारण हो सकते हैं। कई ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनको एलर्जी होती है, जैसे फ्यूम से एलर्जी है, जैसे घर में सब्जी बन रही है या फिर आप पेट्रोल पंप पर गए तो जहाँ पर फ्यूम्स आ रही है, यानी कि एक एक अलग प्रकार की उसको खुशबू सी टाइप की आ रही है, स्मेल टाइप की आ रही है, तो उससे भी कई मरीजों को नर्व सेल्स जो होते हैं वो इरिटेट होते हैं, जो सेंसेशन होते हैं वो ब्रेन तक लेके जाते हैं और वो कहते हैं भैया इसको खांसी लेकर आओ। कई ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनको एलर्जी किसी डस्ट से है या फिर मिल्क से है या फिर कई काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिनसे आपको एलर्जी हो सकती है किसी भी चीज़ से। जैसे कोई घर में कपड़े अगर सुखा रहा है या फिर वो कपड़े को साफ़ करने की कोशिश कर रहा है तो उसमें से पोलेंस या डस्ट निकलती है। तकिया जो हमारा होता है इसमें से पोलेंस निकलते हैं, तो यहाँ पर भी आपको खांसी हो सकती है। अब मैं बात कर लेता हूँ कि जो पेशेंट्स, जिन पेशेंट्स को रात के समय में खांसी हो रही है, जो पेशेंट जैसे सोने के लिए जा रहे हैं और सोते टाइम पर उनको जैसे ही उन्होंने तकिया पर सर रखा तो उनको खांसी आना स्टार्ट हो जाता है, तो ऐसा क्यों होता है और ये इनकी जो मेडिसिन्स हैं इस मेडिसिन के बारे में बात कर लेते हैं। इसमें आप ड्रोसेरा, एक होम्योपैथिक मेडिसिन आती है ड्रोसेरा, थर्टी पोटेंसी में आपको लेना है और दिन में तीन बार आपको लेना है, सुबह दोपहर शाम। और जिनको कम खांसी है, जिनको लगता है कि थोड़ी बहुत ठसका टाइप का आता है, तो वो रात में सोने से पहले दो घंटे पहले आप इस मेडिसिन की दो ड्रॉप्स टंग पर डायरेक्टली ले लीजिए।
ठीक है। और ये दवाई आपको कम से कम 15-20 दिन चलानी है। इसके साथ में ध्यान रखें, आपको खाने पीने पर विशेष ध्यान देना होगा। खाने पीने की सारी चीज़ें जो ठंडी चीज़ें हैं, जैसे बाहर की पैकिंग वाली चीज़ें हैं, ठंडी चीज़ें हैं, आइसक्रीम्स वगैरह हैं, ठंडा फ्रिज का पानी है, ये कुछ दिन के लिए बंद कीजिएगा, जिससे आपको काफ़ी जल्दी राहत मिलेगी और बहुत जल्दी आप ठीक होना स्टार्ट हो जाएंगे। अब बात कर लेते हैं कि मेडिसिन के अलावा को और कौन सी मेडिसिन है जो, अ, जिनको ट्यूबरकुलोसिस है या फिर जिनको इन्फेक्शंस है, ऐसे मरीज़ में हम कौन सी मेडिसिन यूज करें। ऐसे पेशेंट में एसिटिकम एसिडम एक मेडिसिन आता है, 30 पोटेंसी में आप इसे लीजिएगा और दिन में 4 बार आप दो-दो ड्रॉप्स करके इसे उपयोग कर सकते हैं। और ऐसे मरीज़ जिनको लंबे समय से ये खांसी आ रही है, उनको ऐसा लगता है कि, अ, उस-, उसमें बलगम टाइप का म्यूकस आ रहा है, बलगम टाइप का मतलब पका हुआ जिसको कहते हैं ना पीव युक्त प-, पस टाइप का उनको बलगम आ रहा है, हल बिल्कुल पीला टाइप का, तो ऐसे पेशेंट एसिडिकम एसिड का 30 पोटेंसी में दिन में 4 बार ले सकते हैं और कम से कम 15 से 20 दिन या एक महीने तक आप कंटिन्यू कीजिएगा, बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगे। बहुत अच्छे रिजल्ट्स इन मेडिसिन के मिले हैं। अब मैं लास्ट में एक बात कर लेता हूँ आपसे कि, अ, कॉफसिन बार के बारे में। एक सायरप आता है, होम्योपैथिक ब्रांड है, कॉफसिन के नाम से आता है। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव खांसी के लिए सायरप है और खांसी एक ऐसी, अ, बीमारी है जिस किसी को भी होती है, वो मुझे लगता है उसको बहुत ज़्यादा इरिटेशन होता है और अगर किसी के सामने आप खांस भी रहे हो तो वहाँ पर भी थोड़ी शर्मिंदगी महसूस होती है, क्योंकि हमारे ड्रॉपलेट्स जो हैं सामने वाले को जा रहे हैं, सामने वाले को भी इन्फेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो ऐसी कंडीशन में आप, अ, आपको मेडिसिन लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर आपको कोई ज़्यादा दिक्कत है या आपको लग रहा है कि सांस लेने में तकलीफ़ है या फिर आपको बुखार है या फिर आपको कोई अन्य समस्या है, तो आप अपने चिकित्सक से ज़रूर कंसल्ट कीजिएगा। कॉप्सिन एक मेडिसिन आता है, एक होम्योपैथिक ब्रांड है, ये आपको तकरीबन तकरीबन 80 या 90 रुपये के आसपास मिल जाता है और इस मेडिसिन को भी आप खांसी में उपयोग कर सकते हैं। इस मेडिसिन का जो उपयोग है वो dry cough और जिनको dry cough यानी कि सूखी खांसी, इसके साथ में कई मरीज़ होते हैं जिनको सांस लेने में तकलीफ़ होती है थोड़ी बहुत हल्की सी, अगर ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है तो डॉक्टर से ज़रूर मिलिएगा। और उनको हॉर्सनेस होता है, उनका गला जो होता है वो बैठ जाता है कभी कभार या भारी हो जाता है, है ना। इसके साथ में उनको गले में खुजली टाइप की एक टिंगलिंग मीठी मीठी खुजली टाइप की चलती है, ऐसी कंडीशन में आप इसे ले सकते हैं। और इसके अलावा बहुत सारे इफ़ेक्टिव इस मेडिसिन के रिजल्ट्स हैं। और चेस्ट पेन, जब मरीज़ खांसता है तो उसको छाती में थोड़ा बहुत दर्द होता है, ये क्रॉनिक मेडिसिन, ये क्रॉनिक जो कफ है, क्रॉनिक और acute cough है, दोनों में काम करता है, तो आप इसे उपयोग कर सकते हैं।
तो उम्मीद है कि मेडिसिन से आपको आराम मिल जाएगा और उम्मीद है कि वीडियोस आप सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल, फ़ायदेमंद साबित होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेडिकल से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए, ट्रीटमेंट से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन बटन को ज़रूर ऑन कीजिएगा, जिससे हमारे आने वाले वीडियोस आप सभी तक आसानी से पहुंच सके। आप सभी को पता है कि मैं काफ़ी सारे वीडियोस लेके आता रहता हूँ, काफ़ी सारे डिसीजेस पर मेरी वीडियोस ऑलरेडी अपलोडेड हैं अभी, और गले से संबंधित जितनी भी बीमारियां हैं समथिंग समथिंग मैंने कवर कर ली हैं और एक आध जो रह गया है जैसे सी ओ पी डी है या फिर अदर टॉन्सिल्स के अभी एक वीडियो नहीं आई है, टॉन्सिल्स के बारे में भी बहुत अच्छा वीडियो मैं अपलोड करने वाला हूँ। तो काफ़ी सारी हेल्प आपको मिलेगी और उम्मीद है कि वीडियो से आपने बहुत कुछ सहायता ली होगी, सहायता मिलेगी। और अच्छा लगे तो शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और अपने फैमिली के साथ टाइम अच्छे से स्पेंड कीजिएगा। सो बाय बाय, ठीक है, thanks for watching, have a nice day.